Hello guys, this is Ravi Nagar and you are watching our YouTube channel exams वाला। और आज की जो वीडियो होने वाली है उसमें हम आरपीएससी की तरफ से असिस्टेंट टाउन प्लानर की जो रिक्रूटमेंट जारी की गई है उसके नोटिफिकेशन के बारे में आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। सो ये जो पोस्ट है असिस्टेंट टाउन प्लानर की, इस पोस्ट के बारे में हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज की वीडियो में कवर करेंगे। आपकी एज लिमिट क्या होगी, क्या क्वालिफिकेशन है, सैलरी क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, सब कुछ इस वैकेंसी के बारे में जो भी डिटेल है आज की वीडियो में हम कवर करेंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, आपको लिंक हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाकर ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। साथ में ही आप हमारी वेबसाइट पर और भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेटिव जो है लिंक्स और आने वाली जॉब नोटिफिकेशन यहाँ पर आपको अपडेट करते रहते हैं, तो एग्ज़ाम्स वाला डॉट कॉम पर विजिट ज़रूर करें। सो, चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो ये आप देख रहे हैं, ये आरपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर रिलीज़ डेट देख सकते हैं आप चार दस दो हज़ार बाईस को ये असिस्टेंट टाउन प्लानर 2022 की ये पोस्ट है। इसके लिए आप यहाँ पर ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर भी है। दोस्तों ये आप देख रहे हैं, ये आरपीएससी द्वारा रिलीज़ किया गया ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा रिलीज़ डेट अगर बात करें तो चार दस दो हज़ार बाईस का ये नोटिफिकेशन है और एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस पोस्ट के बारे में। तो देखिए ये जो पोस्ट है ये असिस्टेंट टाउन प्लानर, जिसे हिंदी में सहायक नगर नियोजक की ये पोस्ट है, जिसके टोटल पद की बात करें तो यहाँ पर तियालीस पदों पर ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया है और इसके आवेदन जो है ऑनलाइन आवेदन सबमिट होंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कितनी क्या पोस्ट है और किस कैटेगरी से आपको कितनी पोस्ट देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी हुई है। असिस्टेंट टाउन प्लानर की पोस्ट है, टोटल यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो तैंतालीस पोस्ट है। जनरल की बात करें तो यहाँ पर सामान्य के लिए दस, सामान्य महिला के लिए तीन पोस्ट, विधवा के लिए एक। इस तरीके से एससी में आप चेक कर सकते हैं, एसटी में, बीसी, एमबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में ये टोटल यहाँ पर बात कर सकते हैं। भूतपूर्व सैनिक की बात करें, एक्स सर्विसमैन की, तो दो पोस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। बात करते हैं दोस्तों, अगर आप इस वैकेंसी में फॉर्म अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो ये आप पॉइंट देख सकते हैं, शैक्षणिक योग्यता। इसमें आपको दो ऑप्शन दिए हुए हैं, या तो आपके पास में बैचलर डिग्री हो, इंजीनियरिंग की हुई हो आपने सिविल से, या फिर आर्किटेक्चर या प्लानिंग की के साथ। साथ में ही आपको पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री भी चाहिए होगी, जिसमें आपको प्लानिंग या ट्रैफिक या और एम टेक की हुई हो आपने प्लानिंग में। तो ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी हुई है। अगर आपके पास में ये नहीं है तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन दिया जाता है, या तो आपने बैचलर डिग्री कर रखी है प्लानिंग या प्लानिंग के अंदर या फिर आर्किटेक्चर में, और आपके पास में पोस्ट ग्रेजुएशन नहीं है तो आपको दो साल का एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट रहेगी फील्ड के अंदर टाउन प्लानिंग के लिए। सेकंड पॉइंट की बात करें तो यहाँ पर इन दोनों में से एक क्वालिफिकेशन और ये कंपलसरी रहेगी, वर्किंग नॉलेज होनी चाहिए आपको हिंदी राइटिंग की देवनागरी लिपि में, और साथ में ही राजस्थान कल्चर की नॉलेज होनी चाहिए। अगर यहाँ पर सैलरी की बात करें तो जो आपको सैलरी मिलेगी वो ग्रेड पे चौवन सौ के हिसाब से यहाँ पर आपको सैलरी देखने को मिलती है। एज लिमिट की बात करते हैं तो जो आपकी एज कैलकुलेट होगी वो एक जनवरी 2023 इस डेट के हिसाब से यहाँ पर एज कैलकुलेट होगी। मिनिमम 20 साल के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं और मैक्सिमम 40 साल तक के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर आपको छूट कितनी देखने को मिलेगी, तो इसके लिए आप ये पूरा पैराग्राफ चेक कर सकते हैं। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के पुरुष के लिए अगर बात करें तो यहाँ पर पाँच साल की छूट देखने के लिए मिलती है। जनरल कैटेगरी की जो वुमेन्स है इसके लिए यहाँ पर आपको पाँच साल की छूट देखने के लिए मिलती है। ये जो कैटेगरी बताई हुई है इनमें महिला कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पर इनको दस साल की छूट देखने को मिलती है। और विधवा या डिवोर्सी के लिए यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं है, वो कब जो है आपकी नो अपर लिमिट एज नहीं है इसमें कोई भी, तो आप वो कितने की भी हो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम आपको बीस साल का इसमें होना चाहिए। बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट इस नोटिफिकेशन के बारे में। तो ये आप देख रहे हैं सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपका जो सिलेक्शन होगा वो रिटन एग्ज़ाम के बेस पे होगा। रिटन एग्ज़ाम में क्या-क्या आएंगे उसके बारे में भी हम बात करेंगे। ये आप कुछ देख सकते हैं, पाठ्यक्रम और परीक्षा की तारीख क्या होगी, ये चीज़ें लिखी गई है। इंपॉर्टेंट डेट्स में बात करें तो यहाँ पर 10 अक्टूबर 2022 से आपके फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे और 9 नवंबर 2022 तक रात्रि 12 बजे तक आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर जो दी हुई है R P S C dot Rajasthan dot G O V dot in, यहाँ पर जाकर इस वैकेंसी के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
दोस्तों बात करें Exam पैटर्न की, तो यहाँ पर आपको आपके Exam में दो पार्ट देखने को मिलता है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में आपको राजस्थान की जीके 40 नंबर की देखने को मिलती है और 40 ही क्वेश्चन रहेंगे। इसी के साथ में आपके सब्जेक्ट से यहाँ पर आपको 110 क्वेश्चन देखने को मिलता है, ये भी आपके एक एक नंबर के रहेंगे। तो टोटल आपको 150 क्वेश्चन रहेंगे, 150 क्वेश्चन रहेंगे और 150 मार्क्स का ये पेपर रहेगा। टाइम की बात करें तो इस पेपर के लिए आपको ढाई घंटे, दो घंटे तीस मिनट का समय देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड, मतलब तीन क्वेश्चन गलत होने पर एक सही क्वेश्चन के नंबर काट लिए जाएंगे, तो वन बाई थर्ड इसकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी। अब बात करते हैं यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फ़ीस कितनी देखने को मिलती है। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने फॉर्म में कोई भी गलती कर देते हैं तो यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये देकर अब उस गलती को सुधारने का मौका मिलता है, तो आप फॉर्म भरते टाइम थोड़ा ध्यान रखें। यहाँ पर यहाँ परीक्षा शुल्क यहाँ पर दिया हुआ है। जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर आपको साढ़े तीन सौ रुपये, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमज़ोर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए यहाँ पर आपको ढाई सौ रुपये, साथ में ही निःशक्त जन और राजस्थान के S C S T candidate और जिनकी आय ढाई लाख रुपए से कम है उनके लिए यहाँ पर आपको डेढ़ सौ रुपये, टी एस पी के लिए भी यहाँ पर आपको डेढ़ सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस देखने को मिलती है। सो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल एग्जाम्स वाला को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, लिंक वहां पर जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिए, क्योंकि वहां पर हम लेटेस्ट वीडियो जो भी रिक्रूटमेंट आती है उसकी वीडियो और पीडीएफ दोनों शेयर करते रहते हैं। साथ में ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ भी आपको रेगुलर वहां पर देखने को मिलती रहती है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।